हेलो, नमस्कार, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने channel study for civil services में। दोस्तों, यहाँ पे हम लोग environment से संबंधित current affairs आपके साथ जून से लेकर जनवरी तक के महीने के हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में कवर कर रहे हैं। तो अपना आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगा, हमारे कुछ पेड कोर्सेज चलते हैं जहाँ पे हम लोग यूपीएससी की और अलग-अलग स्टेट एग्जाम्स की तैयारी करवाते हैं, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। तो अगर इस बारे में आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो दिए गए दो नंबर्स में से किसी पे भी कॉल करें, हम आपकी ज़रूर सहायता करेंगे। तो जो आज का पहला टॉपिक है वो एक सडन इवेंट के बारे में है, जहाँ पे हमने देखा कि एकदम से जो स्ट्रेटोस्फीयर है वो वार्म हो गया, यानी गर्म हो गया। देखिए दोस्तों, जब आप वर्ल्ड मैप पे देखते हैं तो यहाँ पे एकदम सदर्न हेमिस्फीयर के बिल्कुल सदर्न पार्ट में आपको एंटार्क्टिका देखने को मिलता है। इस एंटार्क्टिका में जो स्ट्रेटोस्फीयर है एकदम से उसमें गर्मी उत्पन्न हो गई, उसमें वार्मिंग होने लगी और वो वार्मिंग इस लेवल तक थी कि यहाँ पे जो टेम्परेचर था वो माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस रहता था। आमतौर पे वो टेम्परेचर बढ़ के माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस तक हो गया। अब ये स्ट्रेटोस्फेरिक वार्मिंग क्या है? ये एक सडन इवेंट है, यानी अचानक से होने वाला एक इवेंट है जहाँ पे स्ट्रेटोस्फीयर में एकदम से रैपिड वार्मिंग हो जाती है। यहाँ पे जो तापमान है वो करीब 50 डिग्री सेल्सियस तक राइज हो सकता है, और वो भी बस कुछ ही दिनों के अंदर अंदर। जो स्ट्रेटोस्फीयर है वो अर्थ के सरफेस से करीब 10 से 50 किलोमीटर ऊपर की तरफ होता है। अगर हम दोस्तों अर्थ की लेयर्स को स्टडी करते हैं तो हम पाएंगे करीब 10 किलोमीटर तक हमारे ट्रोपोस्फेयर एक्सटेंड करता है। फिर अगर आप यहाँ पे करीब 50 किलोमीटर तक देखेंगे तो ऊपर ये पड़ेगा स्ट्रेटोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फीयर के और ऊपर जाएंगे आप तो पड़ेगा मीजोस्फीयर। मीजोस्फीयर के और ऊपर जाएंगे तो आयोनोस्फीयर या फिर थर्मोस्फीयर। तो इस तरीके से हम एटमॉस्फेयर की लेयर्स को बांटते हैं। तो इसमें हम लोग बात कर रहे हैं ये स्ट्रेटोस्फीयर की, यानी जो सरफेस ऑफ the earth है उससे 10 से 50 किलोमीटर के बीच में करीब एकदम से हमको सडन वार्मिंग इवेंट देखने को मिला, एकदम से तापमान बढ़ गया। हालांकि इस तरीके के जो इवेंट होते हैं ये हर एक साल अकर नहीं होते, जनरली देखा गया है कि दो साल के गैप से ऐसे इवेंट्स अकर होते हैं। एंटार्क्टिक में लगातार बहुत समय से एक समस्या बनी हुई थी, जो ozone होल, ozone होल है वो बढ़ता जा रहा था। बेसिकली मैंने आपको बताया था एक ozone लेयर होती है जो हमें सूर्य से आने वाली यूवी किरणों से बचाती है। अगर ये यूवी किरणें धरती तक आ जाती हैं और हमारे ऊपर डायरेक्टली लगती हैं तो आपको स्किन कैंसर, आई के अलग-अलग डिजीजेज, आपको और भी बॉडी में अलग-अलग तरीके की बीमारियां हो सकती हैं। उसके अलावा ये प्लांट्स को भी अफेक्ट करते हैं, प्लांट्स के पत्ते जल्दी गिर जाते हैं, उसके अलावा जल्दी प्लांट्स मुरझा जाते हैं। तो इस तरीके से यूवी किरणें जो है उनकी बहुत हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं। लेकिन ये जो ozone लेयर होती है जो कि स्ट्रेटोस्फीयर में ही है, ये हमको इन यूवी किरणों से बचाती है। समस्या ये हो रही थी कि धरती पे हम एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स की वजह से, यानी मानव के कार्यों की वजह से क्लोरोफ्लोरोकार्बन बहुत ज़्यादा एमिट हो रही थी। देखा यह गया है क्लोरोफ्लोरोकार्बन में जो क्लोरीन होता है ये ozone लेयर से रिएक्ट करता है और इस Ozone लेयर को तोड़ना शुरू कर देता है। Ozone लेयर टूट टूट के इस लेवल तक आ गई थी कि एक बड़ा सा Ozone होल हो गया था और दिक्कत यह थी कि जो यूवी किरणें हैं ये इस Ozone होल से पृथ्वी तक आ पा रही थी बिना किसी रुकावट के। तो जो मेन जड़ थी वो थी सीएफसी। सीएफसी आपको कहाँ मिलती है? आपको रेफ्रिजरेटर्स में मिलती है। उसके अलावा जो भी फोम के एजेंट्स होते हैं वहाँ पे आपको मिलती है। लेकिन ये सब देखते हुए हमने सही टाइम पे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जैसी इंटरनेशनल ट्रीटीज़ अपनाई, जिसमें हमने कमिट किया था कि हम Ozone लेयर को डिप्लीट होने से बचाएंगे। उसी के तहत धीरे धीरे करके सीएफसी का कंजम्पशन खत्म किया गया, इसकी जगह दूसरे ऑल्टरनेटिव लाए गए, जैसे कि एच एफ सी जो है वो भी इसका एक विकल्प है। और इसी सब के चलते जो Ozone का होल बढ़ रहा था वो धीरे धीरे करके श्रिंक होने लगा, वापस कम होने लगा, यानी जो Ozone लेयर है वो रिकवर होने लगी। तो ये जो फिनोमिना है ये एंटार्क्टिका में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता था, तो इसीलिए ये Ozone होल श्रिंकिंग के साथ अब कनेक्टेड है, जो मैंने आपको बताया। अब ये श्रिंक हो रही है, पहले ये Ozone होल बड़ा हो रहा था। अब अगर मैं ऊपर की बात करूं आर्कटिक एरियाज, तो आर्कटिक एरियाज में भी इस तरीके की चीज़ें देखी गई हैं, लेकिन वहाँ पे इतना बड़ा होल नहीं है, वहाँ पे एक छोटा सा डेंट जैसा होना शुरू हुआ था जिसको हम Ozone डेंट बोला करते थे। हालांकि वही मैंने बताया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बाद अभी ozone layer all over the world अपनी रिकवरी पे है। तो ये हमने एंटार्क्टिक से जुड़ा हुआ एक फैक्ट पढ़ा, Ozone लो, Ozone होल से जुड़ा हुआ एक फैक्ट पढ़ा। अब हम देखते हैं ये जो sudden stratospheric warming हुई है ये क्या है। देखिए ये वैसे रेयर इवेंट है, ऐसे आमतौर पे होता नहीं है। ऐसा माना जाता है कि हर दूसरे साल होता है या उसके बाद होता है। एवरेज हम लोग लेते हैं तो दूसरे साल माना जाता है। नदर्न हेमिस्फीयर में हालांकि होता है, ये बात इंपॉर्टेंट है, लेकिन इस बार भाई सदर्न हेमिस्फीयर में हो गया। देखिए अर्थ जो है इसमें ये इस तरीके से बीच से इक्वेटर गया हुआ है, जो इक्वेटर के ऊपर उत्तरी भाग है इसको आप नदर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं, और जो इक्वेटर के नीचे दक्षिणी भाग है इसको आप सदर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं। तो ये जो इवेंट है ये इस तरफ नदर्न हेमिस्फीयर में फिर भी होता था, सदर्न हेमिस्फीयर में ये बहुत कम देखा गया है, लेकिन इस बार एंटार्क्टिक के ऊपर सदर्न हेमिस्फीयर में ये पर्टिकुलर इवेंट पाया गया है। तो इसकी वजह से जो साउथ पोल है उसका टेम्परेचर 40 डिग्री के आसपास इंक्रीज हो गया। अब आप देखिए वहां पे टेम्परेचर इतना ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा तो क्या समस्या होंगी, जो भी आइस है वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगी, आइस मेल्ट होगी तो हमने पहले भी चेन कनेक्ट की है, आइस मेल्ट होने से क्या होगा, सी का जो लेवल है वो बढ़ेगा, सी लेवल बढ़ेगा तो जो भी ऐसे आइलैंड है छोटे छोटे जो वल्नरेबल है वो डूब जाएंगे। तो इसलिए सी के लेवल को बढ़ने से हमको बचाना है। और साथ साथ इससे कुछ और भी इवेंट होंगे, जैसे कि सदर्न हेमिस्फीयर में जो कंट्रीज हैं, फॉर एग्जांपल न्यूजीलैंड या फिर जो कॉन्टिनेंट्स हैं जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, इनमें हॉट ड्राई विंड्स का एक पूरा दौर चलेगा। अगले तीन महीने तक हो सकता है इस तरीके की गर्म हवाएं आपको देखने को मिले, महसूस करने को मिले।
और इस कॉन्टिनेंट में, इस द्वीप में, महाद्वीप में अब संभावना बढ़ जाएगी कि ड्रॉट अगर हो सकता है, यानी सूखा पड़ सकता है। हालाँकि यहाँ पे एक बात अच्छी है कि जो स्ट्रेटोस्फेयर की वार्मिंग हो रही है, इस वजह से Ozone होल और ज़्यादा श्रिंक हो रहा है। इतना बड़ा था, हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लगाया तो उससे थोड़ा श्रिंक हो गया। अब इस वार्मिंग की वजह से ऐसा अनुमानित है कि ये और छोटा हो जाएगा, यानी और श्रिंक हो जाएगा। कैसे? अब देखिए, मैं एक बार आपको ब्रीफ में एक प्रोसेस समझाता हूँ। मैंने आपको बताया था सीएफसी जो होते हैं वो फ्रिज से निकलती है हमारी, वो प्लास्टिक फोमिंग एजेंट से निकलती है, एयर कंडीशनर से निकलती है। तो इन सब चीज़ों से ये इस तरीके का एक, आप समझिए, ये पार्टिकल है सीएफसी, ये निकलता है। ये निकल के धीरे धीरे करके ऊपर चला जाता है स्ट्रेटोस्फेयर लेवल तक। अब बात ये है कि इसके साथ एक समस्या है, ये बहुत लॉन्ग टाइम तक परसिस्ट कर सकता है environment में, जल्दी ब्रेक डाउन नहीं होता तो सौ सौ दो सौ वर्षों तक ये वहाँ पे रह सकता है। ये आता है हमारा स्ट्रेटोस्फेरिक लेयर। अब क्या होता है, सर्दियों में यहाँ पे क्लाउड बनता है जिसको हम कहते हैं पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड। जैसा कि नाम है इसका, ये सिर्फ और सिर्फ पोलर एरियाज में ही आपको देखने को मिलेगा, स्ट्रेटोस्फेयर के आसपास ये क्लाउड देखने को मिलेगा। तो देखिए, अगर आपके क्वेश्चन आता है कि जो क्लाउड्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ ट्रोपोस्फेयर में ही बनते हैं, तो वो गलत है, क्योंकि यहाँ आप देख पा रहे हैं कि स्ट्रेटोस्फेयर में भी क्लाउड बन रहा है। ये जो क्लाउड है, ये क्लाउड एक्ट करता है क्लोरीन के रिजर्वायर की तरह, और ये जो क्लोरीन है ये Ozone को तोड़ने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब ये कैसे करता है, मैं एक रिएक्शन से समझाने की कोशिश करता हूँ, आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ। देखिए, O3 जो है वो है Ozone, और CFC में से मैंने आपको बताया ये है CFC क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो एक क्लोरो है यानी कि ये होता है क्लोरीन। जब ये इस O3 से रिएक्ट करता है तो इससे एक O निकाल लेता है, हो जाता है क्लोरीन मोनोऑक्साइड, और यहाँ पे सिर्फ ऑक्सीजन बचती है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे देखिए Ozone तो टूट गया, मतलब एक पार्टिकल Ozone का ऑलरेडी टूट गया ऑक्सीजन और क्लोरो मोनो, क्लोरीन मोनोऑक्साइड में। अब अगर आप आगे देखेंगे तो यही क्लोरीन मोनोऑक्साइड फिर से किसी Ozone से रिएक्ट करेगा, वापस इसका एक O चुरा लेगा, तो क्या बन जाएगा देखिए, तो इसके बाद ये बन जाएगा क्लोरीन अलग हो जाएगा, प्लस एक जो O चुराया वो इस O के साथ मिलके ऑक्सीजन बना लेगा, और इसका एक O चुराया तो ये भी एक ऑक्सीजन रहेगा। तो यानी देखिए एक और यहाँ पे टूट गया, फिर से क्लोरीन बन गया, फिर से वो फ्री है और ये रिएक्शन कर सकता है। तो बेसिकली ये एक चेन रिएक्शन होता है, क्लोरीन जो है बार बार रिएक्ट करके Ozone तोड़ता चला जाता है, और ये क्लोरीन जो है वो यहाँ पे हमको मिलेगा। तो अगर ये क्लाउड जल्दी से खत्म हो जाए तो इतनी जल्दी ये Ozone नहीं तोड़ने देगा। जब वार्मिंग इवेंट होते हैं तो ऐसा देखा गया ये जो क्लाउड है ये ज़्यादा समय तक नहीं टिकता, और क्योंकि सर्दी होती है तो ये क्लाउड के लिए फेवरेबल कंडीशन होती है कि सेटअप हो जाए। तो अगर सर्दी नहीं होगी, अगर गर्मी होगी तो ये क्लाउड ही नहीं बन पाएगा, क्लाउड नहीं बनेगा तो क्लोरीन को स्टोर नहीं कर पाएगा, क्लोरीन स्टोर नहीं होगा तो ये पूरा जो रिएक्शन है ये कम हो जाएगा कंपैरेटिवली, जिसकी वजह से Ozone का होल जो बढ़ रहा था वो छोटा हो जाएगा। तो ये सारे इसके पीछे के फंडामेंटल्स हैं कि कैसे स्ट्रेटोस्फेयर की वार्मिंग Ozone होल को श्रिंक करने में लगी हुई है।
फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे। यहाँ पे हम पढ़ेंगे भारत का पहला e-waste clinic. भारत का पहला e-waste clinic जहाँ पे क्या होगा, जहाँ पे ई वेस्ट को सेग्रीगेट किया जाएगा, फिर उसके बाद प्रोसेस किया जाएगा और अल्टीमेटली डिस्पोज किया जाएगा। तो इस तरीके का एक क्लिनिक सेटअप करने के लिए भोपाल की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने एक एग्रीमेंट पे साइन किया है। एग्रीमेंट के अनुसार हमारे देश का पहला ऐसा e-waste clinic Bhopal Madhya Pradesh में सेटअप होगा। एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे सेग्रीगेशन होगा, फिर प्रोसेसिंग होगी, फिर डिस्पोजल होगा वेस्ट का। यानी पहले देखा जाएगा कौन सा कचरा रिसाइकिल किया जा सकता है, कौन सा नहीं किया जा सकता। जो रिसाइकिल किया जा सकता हो उसको फिर प्रोसेस किया जाएगा और इसमें से भी जो रिसाइकिल ना हो सकता उस सबको मिला के डिस्पोज कर दिया जाएगा। ये हाउस होल्ड से और कमर्शियल यूनिट दोनों से ही वेस्ट को कलेक्ट करेंगे। बेसिकली तीन महीने का पायलट प्रोजेक्ट है ये। अगर ये सक्सेसफुल हो गया तो आने वाले समय में इसी तरीके क्लिनिक्स हम देश भर में ओपन करेंगे। जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है ये डोर टू डोर कलेक्ट होगा, या फिर आप चाहें तो आप डायरेक्टली जाके भी इस क्लिनिक में अपना ई वेस्ट दे सकते हैं और उसके बदले वो आपको कोई फीस दे देंगे। ऐसे यूनिट को सेटअप करने के लिए central pollution control board technical support यानी कि तकनीकी जो भी सहयोग है वो प्रोवाइड करेगा। और जो मैंने यहाँ पे आपको बताया, जो भी वेस्ट रिसाइकिल हो सकता है उसको भेजा जाएगा बैंगलोर रिसाइकिल होने के लिए। तो ये जो क्लिनिक है बेसिकली ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स जो 2016 में आए थे उन्हीं के कंप्लायंस पे बनाया जा रहा है। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें समझना जरूरी है। पहले तो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के बारे में, क्योंकि ये संस्था न्यूज़ में है तो हो सकता है इस संस्था के ऊपर भी क्वेश्चन आ जाए। सबसे पहले आपको याद रखना ये एक स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है, और भाई अगर ये स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है तो किसी ना किसी अधिनियम के तहत इसको स्थापित किया गया होगा। तो वो अधिनियम है water prevention and control of pollution act of 1974। इसी अधिनियम के तहत इसको 1974 में स्थापित किया गया एज अ स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है जो आपको याद रखनी है, वहाँ पे क्वेश्चन बनने की ज़्यादा संभावना है। इसको बनाया तो गया इस वाटर एक्ट के तहत, लेकिन इसको पावर जो है वो एक दूसरे एक्ट के तहत मिलती है। तो इस पर्टिकुलर संस्था को जो पावर दी गई है वो air prevention and control of pollution act 1981 के तहत दी गई है। यहाँ पे आपको बस एयर एक्ट और वाटर एक्ट याद रखना है, क्योंकि जो ये इसमें prevention and control of pollution है वो दोनों ही एक्ट्स में एज इट इज है। तो आप याद रखो पावर मिली है हवा के एक्ट के थ्रू और इसको बनाया गया है पानी के एक्ट के थ्रू। तो इसीलिए इसके ये दो वाले तो फंक्शन पक्का होंगे, एक तो पानी से संबंधित सभी पोल्यूशन को खत्म करे और हवा से संबंधित सभी प्रदूषण को खत्म करे। उसके अलावा इसको हम लोग एक और इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी थमाते हैं कि आपको क्लीनलीनेस मेंटेन करके रखनी है हमारे देश में। इसके अलावा ये संस्था जो है ये टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करता है, यानी तकनीकी सहयोग देता है ministry of environment forest and climate change को एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के रिगार्डिंग।
अब हम चलते हैं Delhi air pollution के बारे में। दिल्ली जो कि air pollution के लिए बहुत ज़्यादा प्रचलित है, बहुत फेमस है, उसके बारे में देखते हैं। फिलहाल में यहाँ पे डिबेट्स नहीं है कि दिल्ली के air pollution में मेजर रोल किसका है, किस वजह से air pollution इतनी ज़्यादा एकदम से बढ़ जाती है। जैसे ही सर्दियाँ आती हैं तो सर्दियों के शुरू होते ही बहुत एकदम से तेज़ी से air pollution बहुत बढ़ जाती है। तो यहाँ पे कुछ की सोर्सेज बताए गए हैं और ऐसे आइडेंटिफाई किया गया है कि ये पाँच सोर्सेज हैं जिसकी वजह से दिल्ली में प्रदूषण एक बहुत बड़ी समस्या है। एक तो व्हीकल्स, वहाँ पे इतने ज़्यादा व्हीकल्स हैं, वहाँ पे जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो इतनी ज़्यादा है कि उसके अनुसार व्हीकल्स भी बहुत ज़्यादा हैं, और ज़्यादा व्हीकल्स होंगे तो सीधी सी बात है उनसे ज़्यादा धुआँ निकलेगा, ज़्यादा धुआँ यानी कि ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेज, ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेज यानी कि ज़्यादा पोल्यूशन और साथ में ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग। तो ये रीज़न है, बताया गया है जो व्हीकल्स हैं वो इतने ज़्यादा हैं कि वो पोल्यूशन को अपने आप बढ़ा देते हैं। हालांकि इसको एड्रेस करने के लिए यहाँ पे एक पॉलिसी लाई गई थी, ऑड एंड इवन पॉलिसी, जिसके तहत हर हफ्ते में दिन फिक्स कर दिए थे। For example Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे है। तो आप समझिए मंडे को है तो आप ऑड नंबर की गाड़ी लेके निकल सकते हैं, ट्यूसडे को आप इवन, फिर वेडनेसडे को ऑड, फिर थर्सडे को इवन, फिर फ्राइडे को ऑड और फिर सैटरडे को इवन। तो इस तरीके से था। ये मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझाया। हो सकता है ये आपस में चेंज भी हो, हो सकता है मंडे को इवन हो और ट्यूसडे को ऑड हो, लेकिन बेसिक पर्पज इसका ये था कि ऑल्टरनेट रहेंगी, एक दिन ऑड निकले एक दिन इवन निकले। तो उससे क्या होगा, नंबर ऑफ व्हीकल्स कम होंगे, और अगर नंबर ऑफ व्हीकल्स कम होंगे तो ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि व्हीकल से निकलने वाला पॉल्यूशन भी कम होगा। पॉल्यूशन कम होगा तो कुछ हद तक हम दिल्ली में जो air pollution है, जो हवा का प्रदूषण है, उसको रोक सकते हैं। उसके अलावा वहाँ पे बहुत सारे पावर प्लांट्स और इंडस्ट्री है। जो एनसीआर रीजन है वो धीरे धीरे करके पावर प्लांट्स और इंडस्ट्रीज का हब बनता जा रहा है। जैसे कि आप देखें गुड़गांव या फिर नोएडा, वहीं पे एक प्रतापगंज इंडस्ट्रियल एरिया है। तो इस तरीके से बहुत सारे वहाँ पे पावर प्लांट्स हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, जिससे निकलने वाला बहुत सारा धुआं, क्योंकि फॉसिल फ्यूल जला के वो लोग एनर्जी ऑब्टेन करते हैं, तो वो सब धुआं, वो सब ग्रीन हाउस गैसेस भी पॉल्यूशन में कंट्रीब्यूट करती हैं। उसके अलावा गार्बेज बर्निंग, यहाँ पे भले ही पर्टिकुलर पर्सन के घर में देखें या फिर आप लैंडफिल्स में देखें, जो कचरा है उसको एक साथ इकट्ठा करके जला दिया जाता है। पर जो कचरा जलता है उससे दो तीन समस्याएं हैं। एक तो भाई पॉल्यूशन कॉज हो रहा है, आप देख रहे हैं धुआं निकल रहा है, साथ में कचरे के साथ जलते हैं उसके अंदर के कुछ टॉक्सिक एलिमेंट्स, जिसकी वजह से काफ़ी खतरनाक गैसेस रिलीज होती है environment में, जिसकी वजह से एयर और ज़्यादा पॉल्यूट होती है। और इस तरीके की गैसेस अगर किसी तरीके से आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के थ्रू आपकी बॉडी में चली गई तो आपकी बॉडी को भी नुकसान पहुंचाती है। फिर लगातार यहाँ पे डस्ट मैनेजमेंट के जो प्रावधान हो रहे हैं वो अच्छे से हो नहीं पा रहे, सड़कों पे बहुत धूल है, उसके अलावा हर जगह कंस्ट्रक्शंस होते जा रहे हैं। इन सब की वजह से क्या होता है, पीएम पार्टिकल यानी पार्टिकुलेट मैटर्स बहुत ज़्यादा जनरेट होते हैं। पार्टिकुलेट मैटर क्या है, ये छोटा सा पार्टिकल है जब भी हम लोग सांस लेते हैं तो कई बार होता है ये पार्टिकुलेट मैटर जो है ये सांस की नली के थ्रू हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चला जाता है। और काफ़ी बार ये भी देखा गया है कि ये आपकी जो सांस की नली है उसमें कहीं फंस जाता है, जिसकी वजह से ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स करता है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स करता है। और ऑब्वियसली ये जो पूरी चीज़ है air pollution तो ये कॉज करता ही है। फिर उसके अलावा जो स्टबल बर्निंग है, जो क्रॉप रेसिड्यू यानी जो भी हार्वेस्ट के बाद जब कटाई होती है तो जो भी नीचे का बचता है उसको फार्मर जला देते हैं। जलाने की वजह से जो भी धुआं निकलता है वो दिल्ली में पहुँच जाता है और दिल्ली में पहुँच के दिल्ली की वायु को वहाँ प्रदूषित करता है। तो ये कुछ की फैक्टर्स, की सोर्सेज ढूंढे गए हैं जिसके तहत ये कहा जा रहा है कि ये फैक्टर्स ही हैं जो सबसे ज़्यादा दिल्ली में air pollution कॉज कर रहे हैं। जो हमारा अगला टॉपिक है दोस्तों वो है emission gap report के बारे में। ये जो रिपोर्ट है यूनाइटेड नेशन environment प्रोग्राम की एक फ्लैगशिप रिपोर्ट है और ये यूनेप द्वारा एनुअली रिलीज की जाती है, यानी कि वार्षिक रिपोर्ट है। क्या है ये? बेसिकली एक साइंस बेस्ड असेसमेंट है जहाँ पे हम लोग देखते हैं कि भाई कंट्रीज ने जो कमिट किया है कि हम डीकार्बनाइजेशन करेंगे या फिर टेम्परेचर कम रखने में ग्रीन हाउस गैसेस का इमिशन रिडक्श रिडक्शंस करेंगे उनके, यानी बेसिकली जो अलग-अलग देशों ने, जो अलग-अलग कंट्रीज ने वादे किए हैं उसमें और जो एक्चुअली ग्लोबल टेम्परेचर को 2 डिग्री सेल्सियस से कम रखने के लिए एफर्ट्स हमको चाहिए, इन दोनों में कितना गैप है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको मैं बताता हूँ, मान ले, मान लीजिए मैंने बोला है कि मैं 100 यूनिट ग्रीन हाउस गैस का एमिशन कम करूँगा, लेकिन एक्चुअली अगर टेम्परेचर को 2 डिग्री सेल्सियस से कम रखना है जो कि पेरिस क्लाइमेट डील में तय किया गया था, तो मुझे कम से कम 200 यूनिट ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम करना पड़ेगा। तो ये जो गैप है, मैंने प्लेज किया है, मैंने वादा किया है मैं 100 यूनिट कम करूँगा, लेकिन एक्चुअली 200 यूनिट कम करना है। तो यही चीज़ ये रिपोर्ट देखती है कि कितना गैप है जिसमें कंट्रीज ने वादे किए हैं और कितना वो उन वादों में पीछे या आगे हैं। जब हम उनको देखते हैं इन रिस्पेक्ट टू कि कितना आपको 2 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर से कम रखने के लिए ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन रोकना पड़ेगा। यहाँ पे emission gap को हम लोग कमिटमेंट गैप भी कहते हैं। कमिटमेंट गैप से मेरा अभिप्राय है कि मान लीजिए मैंने बताया कि मैं 100 यूनिट ग्रीन हाउस गैसेस इस साल कम करूँगा, लेकिन भाई जो टेम्परेचर हमको 2 डिग्री सेल्सियस से कम रखना है उसके लिए मुझे कम से कम 200 यूनिट कम करने चाहिए थे। तो मेरे एमिशन के कमिटमेंट है, मेरा जो वादा है उसमें 100 यूनिट का यहाँ गैप है, तो उसी गैप को यहाँ पे स्टडी किया जाता है। इसीलिए emission gap को हम लोग कमिटमेंट गैप भी कहते हैं। यानी कि और आसान भाषा में बताऊँ तो emission gap क्या कहता है कि हमको क्या करना चाहिए, यानी what we need to do को जब हम मैच करते हैं कि हम एक्चुअली में कर क्या रहे हैं, क्या करना चाहिए आपको और आप क्या कर रहे हैं, इन दोनों के बीच में जो गैप है उसको कहेंगे एमिशन गैप। तो बेसिकली जो रिपोर्ट है ये तीन ट्रेंड्स को पकड़ती है। Amount of green house gases जो हम रिलीज कर रहे हैं हर साल, यानी ग्रीन हाउस गैसेज जो एमिट हो रही हैं पर ईयर बेसिस पे, ये 2030 तक उनको रिकॉर्ड करेगा। दूसरी बात, कंट्री क्या वादे कर रही हैं ग्रीन हाउस गैसेज को खत्म करने के लिए और उनके वादों का इंपैक्ट क्या है, क्या एक्चुअली उनके वादों पे वो खरा उतर रही हैं और अगर उतर रही हैं तो क्या उससे कुछ environment को फायदा हो रहा है, और किस पेस से, किस स्पीड से आपको एमिशंस को कम करना होगा जिससे कि आप ग्लोबल टेम्परेचर को डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक ही रोक लें, इससे और ज़्यादा ऊपर जाने ना दें। तो ये तीन पैरामीटर्स या तीन ट्रेंड है जो ये रिपोर्ट देखती है। अब रिपोर्ट की फाइंडिंग देखते हैं हम। रिपोर्ट ने कहा जो दुनिया के टॉप फोर एमिटर्स हैं, कौन है? चाइना, यूएसए, ईयू और इंडिया। देखिए इंडिया चौथे पोजीशन पे है, तो वो लोग सब मिलके 55% एमिशन कंट्रीब्यूट करते हैं पूरे पिछले एक डेकेड में अगर हम बात करें तो, जिसमें भी हमने land use changes को हटा दिया है, डिफॉरेस्टेशन को हटा दिया है। उसके अलावा भी इन चारों ने मिलके ही जो ग्लोबल एमिशन हुआ है, मान लीजिए 100%, उसमें से 55% इन चारों ने किया है पिछले 10 साल में। ऐसा कहा जा रहा है कि जो चाइना है, ईयू है, इंडिया है, मेक्सिको है, रशिया है, टर्की है, ये सब अपने प्रोजेक्टेड टारगेट को मीट करेंगे अपनी करंट पॉलिसीज के साथ, और जो इंडिया, रशिया, टर्की है ये ओवर परफॉर्म भी कर सकते हैं अपने टारगेट से करीब 15%। उसके अलावा इस रिपोर्ट ने कहा है कि जो वर्ल्ड ने पेरिस क्लाइमेट डील में कहा है कि हमको डेढ़ डिग्री से कम रखना है टेम्परेचर, यानी हमको प्रयास इस चीज़ के करने हैं, अगर ये आप नहीं कर पाते तो किसी भी हालत में दो डिग्री सेल्सियस से तो बढ़ने नहीं देना, वरना बहुत समस्या आ जाएगी। तो अगर हम अपना पहला चेक पॉइंट इसको मान के चलते हैं डेढ़ डिग्री सेल्सियस को, तो रिपोर्ट के अनुसार हम वो करने में फेल हो जाएंगे अगर हमने अपने एमिशंस कट नहीं किए बाय 7.6% हर एक वर्ष 2020 से लेकर 2030 तक। यानी आपको हर वर्ष 7.6% अपने एमिशंस को कम करना पड़ेगा, तभी आप ये डेढ़ डिग्री वाले टारगेट तक पहुंच पाएंगे, वरना ये संभव नहीं है। अगर हम लोग land use को भी यहाँ पे इंक्लूड कर लें तो रैंकिंग बदल जाएंगी। जैसे आपने देखा चाइना, यूएस, ईयू, इंडिया ये सब थी रैंकिंग में, लेकिन आप land use को इस, यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर लें तो ऐसा रिपोर्ट कह रही है कि most probably Brazil first rank पे आ जाएगा और वो लार्जेस्ट एमिटर बन जाएगा पूरे विश्व में। साथ ही रिपोर्ट ये कहती है कि वर्ष 2100 तक ऐसा माना जा रहा है कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो बढ़ जाएंगे और बढ़ के 3.2 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएंगे, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा है। इस टेम्परेचर पे सारी जो बर्फ़ है वो पिघल चुकी होगी, जो आपका सी लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होगा, जिससे बहुत सारी कंट्रीज समुद्र के अंदर समा चुकी होंगी। अब अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया रैंकिंग के हिसाब से इंडिया चौथे स्थान पे है, यानी फोर्थ लार्जेस्ट एमिटर है इंडिया।
रिपोर्ट ने कहा कि आपको दो तीन एरिया पे बहुत काम करना पड़ेगा अगर आप अपना टारगेट अचीव करना चाहते हैं। सबसे पहले तो जो आपका ट्रांसपोर्ट है उसको डीकार्बोनाइज करो, क्योंकि ट्रांसपोर्ट एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो ग्रीन हाउस गैस के एमिशन में कंट्रीब्यूट करता है। तो अगर आप ट्रांसपोर्ट में से निकलने वाले कार्बन को यहाँ पे कम करोगे तो संभव है कि आप अपने गोल तक पहुँच पाओ। उसके अलावा साथ में इंडस्ट्री से निकल निकलने वाले जो पोल्यूशन है उसको भी आप डीकार्बोनाइज करो। उसके अलावा धीरे धीरे करके आप कोल को बिल्कुल ख़त्म करो। कोल क्या है? कोल है फॉसिल फ्यूल। जब कोयला हम जलाते हैं तो कोयला जलाने के बाद वो ग्रीन हाउस गैसेस एमिट करता है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड, जो कि ग्लोबल टेम्परेचर को बढ़ाते हैं। रिपोर्ट के अनुसार कम से कम हमको 1.59 बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा रिन्यूएबल एनर्जी में, तभी संभव है कि हम अपने टारगेट्स को मीट कर पाएँगे। और जो इलेक्ट्रिसिटी है उसका एक्सेस बढ़ाना पड़ेगा और कम से कम साढ़े तीन बिलियन लोगों तक अगर आप इलेक्ट्रिसिटी पहुँचा पाएँगे तो ये पाँच मेथड्स के तहत आप ये संभावना है कि अपने गोल्स अचीव कर पाएँगे। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे। यहाँ पे हम पढ़ेंगे energy storage system road map के बारे में। ये एक रोड मैप देता है कि उसमें बताया गया है किस तरीके से आप एनर्जी स्टोरेज सिस्टम्स डेवलप करें। Basically India smart grid forum एक संस्था है जिसने एक रिपोर्ट प्रिपेयर की है। रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पे हम रोड मैप तैयार करना चाह रहे हैं एनर्जी स्टोरेज सिस्टम का। ये इसमें टाइम पीरियड लिया है वो है 2019 से लेकर 2032 तक। एनर्जी स्टोरेज सिस्टम नाम से समझ में आ रहा है आपको, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें एनर्जी को आप स्टोर कर ले। तो इसमें एनर्जी स्टोर हो सकती है और बाद में जब भी ज़रूरत हो तो इसमें से आप एनर्जी एक्सट्रैक्ट कर लें और जहाँ भी आपको ज़रूरत है वहाँ उसको इस्तेमाल कर लें। रिपोर्ट कहती है कि हमको इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है अगर आपको एनर्जी स्टोरेज सिस्टम बनाने हैं, ई मोबिलिटी के लिए, टेलीकॉम टावर्स के लिए, डेटा सेंटर्स के लिए, डीजल जनरेटर्स को रिप्लेस करने के लिए, और इन्वेस्टमेंट के साथ साथ आपको रिन्यूएबल एनर्जी को ग्रिड में लाना पड़ेगा। अगर ये ग्रिड में आ गई तो इस बात की संभावना है कि हम इस तरीके के सिस्टम जनरेट कर लें। अगर ऑब्जेक्टिव देखें इस रोड मैप के क्या है तो सबसे पहले हमको कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस करना है कि किस तरीके से ग्रिड में अलग-अलग इश्यूज उत्पन्न होते हैं और कैसे हम उन उत्पन्न इश्यूज को एड्रेस कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हमको अपने पेरिस एग्रीमेंट के टारगेट्स को मीट करना है, इंडिया की बात कर रहे हैं हम लोग, इंडिया ने खुद के जो टारगेट सेट किए हैं अगर आपको उसको मीट करना है, जो कि कुछ इस प्रकार हैं, रिड्यूसिंग एमिशन इंटेंसिटी यानी एमिशन की इंटेंसिटी को कम करना है 33 से 35 परसेंट, 2005 के लेवल पे उसको लाना है कम कर करके 2030 तक। उसके अलावा 40 प्रतिशत हम लोग जो एनर्जी या जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे वो non fossil fuel based item से करेंगे, यानी ऐसा नहीं कोयले पे डिपेंड कर रहे हैं या किसी और चीज़ पे, यहाँ पे हम लोग ऐसे चीज़ों पे डिपेंड करेंगे जिसमें फॉसिल फ्यूल का रोल बहुत कम हो। उसके अलावा हम एक एडिशनल कार्बन सिंक क्रिएट करेंगे ढाई से तीन बिलियन टन का, और कैसे करेंगे?
कार्बन स्टोरेज की कैपेसिटी बढ़ा के। कहाँ से बढ़ेंगी? वहाँ पे आपको डिफॉरेस्टेशन को रोकना पड़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने पड़ेंगे। अगर आप देखिए जंगल बनाएँगे तो होगा क्या, फोटोसिंथेसिस के दौरान करता क्या है पेड़, वो कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर से लेता है, सनलाइट की प्रेजेंस में खाना बनाता है और इसी दौरान ऑक्सीजन छोड़ता है। तो यानी कार्बन डाइऑक्साइड का जो बहुत बड़ा स्टॉक है वो पेड़ कंज्यूम कर लेता है। तो बहुत ज़रूरी है हम लोग अगर एडिशनल कार्बन सिंक बनाना चाह रहे हैं तो बहुत सारे जंगल उगाएँ और ट्री कवर बढ़ाएँ 2030 तक। यहाँ पे आपके साथ में एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा। देखिए जनरली हम मानते हैं कि भाई पेड़ जो है वो सिर्फ एक ही चीज़ कर रहा है, वो कार्बन डाइऑक्साइड कंज्यूम कर रहा है फोटोसिंथेसिस में और ऑक्सीजन दे रहा है। लेकिन आप एक चीज़ भूल जाते हैं कि जो पेड़ है वो भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। जो भी जीवित ऐसा ऑर्गेनिज्म है वो रेस्पिरेशन का प्रोसेस तो करेगा ही करेगा। जैसे ह्यूमन बींग्स हैं, हम लोग लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, हम लोग जीवित हैं, हम लोग सांस लेते हैं तो सांस लेते वक्त क्या करते हैं, आप ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते हैं। ऐसे ही पेड़ भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उसमें भी रेस्पिरेशन होता है। और रेस्पिरेशन के दौरान पेड़ क्या करता है, रेस्पिरेशन के दौरान पेड़ ऐसे ही ह्यूमन बींग्स या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह ऑक्सीजन अंदर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ता है। यानी फोटोसिंथेसिस का बिल्कुल उल्टा होता है रेस्पिरेशन में। रेस्पिरेशन में वो सांस ले रहा है, फोटोसिंथेसिस में वो अपना खाना बना रहा है। फोटोसिंथेसिस होता है तभी जब सन की प्रेजेंस हो, यानी जब सनलाइट हो तभी सिर्फ फोटोसिंथेसिस होगा। तो आप एक चीज़ ध्यान रखें कि जो रेस्पिरेशन है वो तो हर समय होता है, लेकिन फोटोसिंथेसिस जो है वो सिर्फ और सिर्फ तभी होगा जब यहाँ पे सूर्य मौजूद होगा। सनलाइट में करता क्या है, जो आ, पेड़ ऑक्सीजन रेस्पिरेशन ले रहा है उससे बहुत ज़्यादा टाइम पेड़ ऑक्सीजन यहाँ पे छोड़ता है। इसी वजह से ये चीज़ जो है नेग्लेक्ट हो जाती है और जो वो ऑक्सीजन छोड़ रहा है वो हम सबके सामने आती है, हम सबके यूज़ में आती है। जनरली आप बताएँ तो लोग कहते हैं कि रात को पेड़ के नीचे सोना नहीं चाहिए। ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि रात को सनलाइट नहीं होती। सनलाइट नहीं होती तो पेड़ जो है वो फोटोसिंथेसिस तो करेगा नहीं। देखिए तो क्या करेगा, सिर्फ रेस्पिरेशन करेगा, क्योंकि वो लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो भाई सांस तो हर समय लेगा। हम आप हम लोग सब लोग सांस तो लगातार लेते हैं, तो जब वो सांस लेता है तो क्या करता है, ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। तो उस समय अगर आप पेड़ के नीचे सो रहे होंगे तो आप अगर इनहेल करेंगे तो आप में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत ज़्यादा जाएगी और ऑक्सीजन की मात्रा कम जाएगी। इसी वजह से कहा जाता है कि रात को पेड़ के नीचे बैठना नहीं चाहिए, सोना नहीं चाहिए, क्योंकि उस समय कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होती है एटमॉस्फेयर में। अब हम वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। यहाँ पे हमने बात कर लिया कि हमको कार्बन सिंक क्रिएट करना है। कैसे, मैंने आपको बताया, जो पेड़ है फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड खींचते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड खींचेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, एक ग्रीन हाउस गैस है। ग्रीन हाउस गैस ये खींच लेंगे तो environment में ये ग्रीन हाउस गैस नहीं रहेगी। अगर environment में ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो यानी ग्लोबल वार्मिंग नहीं होगी। ग्लोबल वार्मिंग नहीं हो रही तो इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि climate change हम लोग रोक पा रहे हैं और जो हमारा दो डिग्री सेल्सियस वाला टारगेट है उसको भी शायद हम अचीव कर पाएँ। लेकिन बहुत ज़रूरी है आपको उसके लिए जंगल उगाना, पेड़ उगाना, पेड़ को कटने से बचाना।
उसके अलावा हमारी जो इम्पोर्ट डिपेंडेंसी है बैटरी पे, सेल्स पे, उनको ख़त्म करना है हमको। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। यहाँ पे हम लोग एक स्ट्रैटेजी डिस्कस करेंगे, national landslide risk management strategy. तो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अभी एक national risk, national landslide risk management strategy release की है। इस स्ट्रैटेजी के बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे हम ये भी पढ़ने जा रहे हैं कि एनडीएमए क्या होता है, कैसे क्या करता है। तो देखिए, सबसे पहले मैं संस्था के बारे में आपको दो तीन पॉइंट बता देता हूँ। इसको बनाया गया था डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के तहत। तो क्योंकि एक अधिनियम के तहत कॉन्स्टिट्यूट की गई थी, इसी वजह से ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और इसी अधिनियम के अंतर्गत इसको दिसंबर 2006 में फाइनली कॉन्स्टिट्यूट कर दिया गया था। ये एक एजेंसी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आती है और जैसे आप नाम पढ़ पा रहे हैं, national disaster management authority, disasters को मैनेज करने के लिए इस अथॉरिटी का गठन किया गया था। अब जो इसने स्ट्रैटेजी रिलीज की है, हम लोग इसको देखते हैं। पहले समझते हैं लैंडस्लाइड क्या होता है। देखिए, बेसिकली होता यह है कि जब भी किसी तरीके का कोई डिस्टर्बेंस होता है, फॉर एग्जाम्पल अभी मैं एक अर्थक्वेक यहाँ पे लेता हूँ सिर्फ, मान लीजिए भूकंप आया किसी इलाके में, तो आमतौर पे होता क्या है, अगर यहाँ पे पहाड़ पे इस तरीके से बहुत सारे पेड़ लगे हैं तो जो पेड़ की जड़ें हैं वो नीचे की मिट्टी को बहुत ज़ोर से पकड़ के रखती हैं। तो ये देखिए पेड़ है, इसकी ये जड़ें जा रही हैं, ये जो जड़ें हैं ये मिट्टी को ज़ोर से पकड़ के रखती हैं, तो ये मिट्टी को हिलने डुलने नहीं देती। लेकिन जब आप इस पेड़ को काट देंगे तो जो नीचे की मिट्टी है वो बहुत ढीली हो जाती है, लूज हो जाती है, और अगर ज़रा सा भी यहाँ पे कोई झटका आया तो मिट्टी इधर उधर हो जाएगी। ऐसा ही यहाँ पे हो रहा है। देखिए जनरली होता क्या है, पहाड़ पे इस तरीके से पेड़ लगाए होते हैं, तो ये जो पेड़ हैं ये वही बात करते हैं, मिट्टी को बहुत टाइटली पकड़ के रखते हैं। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, पेड़ काटे जा रहे हैं और पेड़ काट के लोग वहाँ अपना घर बसा रहे हैं। एक बार पेड़ कट गए तो जो मिट्टी है वो ढीली हो जाती है। अब आप समझिए कि थोड़ा सा झटका आया, अगर हम माने कि इस एरिया में इस तरीके से अर्थक्वेक आया, तो अर्थक्वेक के आने की वजह से ये जो मिट्टी है ये ढीली है, ये इस तरीके से नीचे की तरफ फिसलने लगती है ग्रेविटी के अंतर्गत या उसके एक्शंस के अंडर आके। तो जब ये नीचे की तरफ जाती है तो ये सब चीज़ें अपने साथ ले जाती है, यानी यहाँ जो मकान है, जो थोड़े बहुत पेड़ होंगे वो सब मिट्टी के साथ इस तरीके से नीचे सरक जाएंगे और ये सारी मिट्टी आके यहाँ पे नीचे इकट्ठी हो जाएगी। अगर यहाँ पे कोई घर होंगे तो वो मिट्टी के नीचे दब जाएंगे, अगर कोई और लोग मौजूद होंगे तो वो भी सब इस मलबे, इस मिट्टी के नीचे दब जाएंगे। तो बेसिकली इस तरीके से जो होने वाली चीज़ें हैं ये है लैंडस्लाइड, यानी जो लैंड है, जो मिट्टी है वो पूरी तरह से नीचे स्लाइड हो गई। अर्थक्वेक का एक एग्जाम्पल लिया, और भी बहुत रीजंस है जिसके तहत ये मिट्टी नीचे की तरफ सरक सकती है। तो अब स्ट्रैटेजी में ये बताया गया है, सबसे पहले तो ऐसे एरियाज को आप जोन में अलग ही लिख दो, यानी एक मैप बना लो जहां पे आपको पता पड़ पाए कि भाई ये वाला एरिया ज़्यादा लैंडस्लाइड को वल्नरेबल है, ये वाला एरिया यहाँ पे कम लैंडस्लाइड आती है। तो ऐसे एरियाज को पहले आप पकड़ लो या मैप के थ्रू बना लो जहाँ पे ज़्यादा लैंडस्लाइड आने की संभावना है।
यहाँ पे आप मैक्रो स्केल पे और मीजो स्केल दोनों ही उस पर बनाओ, यानी छोटे लेवल पे भी जाओ और बड़े लेवल पे भी आओ। उसके बाद landslide monitoring and early warning system लगाओ। कुछ ऐसा सिस्टम आप यहाँ पे फिक्स कर दो इस पहाड़ पे, जिससे अगर मिट्टी थोड़ी भी हिलने लगे तो फिर तुरंत वो आपको आगाह कर दे कि भाई इस तरीके से इवेंट हो रहे हैं कि मुझे लगता है आने वाले समय में लैंडस्लाइड आ सकती है। तो इससे होगा ये कि जो भी नीचे लोग रहते होंगे या जो भी पहाड़ इस पहाड़ पे लोग रहते होंगे उनको हम पहले इवैक्यूएट कर सकते हैं, जिससे उनकी जान बचाई जा सकती है। तो इस तरीके से अर्ली वार्निंग सिस्टम यहाँ पे लगाना ज़रूरी है। कैसे लगेंगे? टेक्निकल रिकमेंडेशन का यहाँ पे हमको यूज़ करना पड़ेगा और उसी के तहत हम ये चीज़ इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अवेयरनेस प्रोग्राम फैलाने बहुत ज़रूरी है। अवेयरनेस प्रोग्राम के तहत आप लोगों को समझाएँ कि भाई अगर इस तरीके से आप पहाड़ पे रहेंगे या पहाड़ के आसपास रहेंगे और ऐसे एरिया में जहाँ पे लैंडस्लाइड आने का ज़्यादा खतरा है तो फिर आप हमेशा कहीं ना कहीं खतरे के तराजू में झूलते रहेंगे। तो ज़रूरी है आप इस जगह से दूर घर बनाएँ, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा पहाड़ पहाड़ पे ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएँ जिससे कि मिट्टी ढीली ना हो, ढीली होकर वो नीचे ना सरके। पार्टिसिपेटरी अप्रोच की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को साथ मिलाने की ज़रूरत है इस अवेयरनेस ड्राइव में। फिर हमको कैपेसिटी बिल्ड करनी है, ट्रेनिंग देनी है स्टेक होल्डर्स को, जैसे कि आप लोगों को पकड़ें, जैसे कि आप वॉलंटियर्स को पकड़ें और उन लोगों को ट्रेनिंग दें। दो तरीके की आप ट्रेनिंग दे सकते हैं। सबसे पहले तो मान लीजिए ये आपदा आ गई, मान लीजिए लैंडस्लाइड हो गई, तो लैंडस्लाइड के बाद कैसे लोगों को वहाँ से निकालना है, जो भी जीवित बचा है कैसे उसको वहाँ से सुरक्षित निकालना है, जिन लोगों की मृत्यु हो चुकी है कैसे उनके शरीर को वहाँ से निकालना है, तो ये सारी ट्रेनिंग यहाँ पे दी जाएगी। साथ में आपदा होने से पहले कैसे हमको टैकल करना है, इन लोगों को सिखाया जाएगा, टारगेट ग्रुप्स को सिखाया जाएगा, वॉलंटियर्स को सिखाया जाएगा। उसके अलावा हमको यहाँ पे एक रिसर्च स्टडी और मैनेजमेंट सेंटर खोलना है। वो टेक्नो साइंटिफिक पूल क्रिएट करेगा जिससे कि कंट्री में एक एक्सपर्टीज आ सके। फिर हम चलते हैं दोस्तों अपने अगले टॉपिक पे। यहाँ पे हम लोग world energy Outlook 2019 के बारे में पढ़ेंगे। कौन छापता है? इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी है जो इसको छापती है। और इस रिपोर्ट में ये अनुमान लगाया गया है कि वर्ष 2040 तक सौर ऊर्जा की स्थापित क्षमता चार सौ पिचानवे गीगावाट से बढ़कर इकतीस सौ बयालीस गीगावाट हो सकती है। साथ ही इस रिपोर्ट ने ये चीज़ कही है कि भाई जो दुनिया भर में कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन हो रहे हैं वो बढ़ते ही चले जाएँगे जब तक हम कुछ और प्लान सेट नहीं करेंगे, कुछ ऐसे एम्बिशन सेट नहीं करेंगे जिसके तहत ये हमको मालूम हो कि हमको climate change को रोकने के लिए सब कुछ अपना जी जान लगा देना है। हालाँकि अभी हमने ऑलरेडी बहुत सारे इनिशिएटिव ले रखे हैं, लेकिन फिर भी जिस हिसाब से climate change चल रहा है तो इस रिपोर्ट के अनुसार इससे कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन बढ़ता ही रहेगा डेकेड्स तक, यानी दशकों तक। रिपोर्ट में हालाँकि कहा गया है जो अलग अलग कंट्रीज़ हैं, उन्होंने कुछ जो इनिशिएटिव लिए हैं, जैसे कि चाइना ने सब्सिडीज़ में बढ़ोतरी की है, भारत ने साढ़े चार सौ गीगावाट का टारगेट रखा है 2030 तक। उसके अलावा यूएस ने भी अपने जो नॉर्म्स हैं, जो रेगुलेशन है, पोर्टफोलियो, उनको और ज़्यादा मजबूत बनाया है। तो इस सब के चलते होगा क्या, रिन्यूएबल एनर्जी है जो उसका प्रोडक्शन बढ़ेगा। रिन्यूएबल एनर्जी का प्रोडक्शन बढ़ेगा तो बढ़िया है, हम लोग फॉसिल फ्यूल डिपेंडेंस कम करेंगे। और पूरे वैश्विक स्तर पर क्योंकि आशावादी नीतियां चल रही हैं, इस तरीके के परिवर्तनों से जो सौर ऊर्जा है, जो सोलर एनर्जी है, उसके विकास में और ज़्यादा तेज़ी आएगी। जो मैंने बताया, देखिए आप यहाँ पे पढ़ पाएंगे, चाइना द्वारा सब्सिडी दी गई है, भारत द्वारा साढ़े चार सौ गीगावाट का टारगेट सेट किया है 2030 तक, अमेरिका ने पोर्टफोलियो को मजबूत बनाया है। तो इस सबसे जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसके प्रोडक्शन में, उसके उत्पादन में बढ़ोतरी आने की संभावना है। लेकिन अगर हम लोग कोयले पे डिपेंडेंस अपनी बढ़ाते चले गए, क्योंकि ऑयल और गैस की डिमांड बढ़ती जा रही है, तो इसका मतलब है फिर आपके ग्लोबल एमिशंस कम नहीं हो सकते, वो आने वाले समय में बढ़ने ही बढ़ने हैं। हालांकि ये रिपोर्ट ऐसा कहती है कि जो ऑयल डिमांड है, यानी जो तेल की डिमांड है, वो 2025 के बाद कम होने लगेगी। और ये इसीलिए होगा क्योंकि जो पूरा विश्व है वो इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की तरफ स्विच करेगा या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ स्विच करेगा। हालांकि अगर ओवरऑल देखें तो आप जो डेकेड के परस्पेक्टिव से देखें, अगर हम मतलब दशक के दृष्टिकोण से देखें तो उसमें आपको मालूम पड़ेगा कि भाई यूएस से तो डिमांड बढ़नी ही बढ़नी है, तो इस वजह से 85% करीब डिमांड जो है वो यूएस से आएगी, तो इसीलिए ऑयल का जो कंजम्पशन है वो तो बढ़ेगा ही। ये जो पॉलिसी है इसने तीन सिनेरियोज को आउटलाइन किया है, या फिर कहूँ तीन ऑल्टरनेटिव्स को आउटलाइन किया है। पहला है न्यू पॉलिसी सिनेरियो, फिर है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सिनेरियो और एक करंट पॉलिसी सिनेरियो। मतलब अभी जो पॉलिसी चल रही है अगर उसी सिनेरियो के हिसाब से आप देखेंगे तो एनर्जी डिमांड बढ़ने वाली है, और कितनी बढ़ेगी, 1.3% बढ़ेगी हर एक साल। अगर 2040 तक जो हमने अभी नीतियां बनाई है उसी के अनुसार पूरे विश्व में काम चलते रहे तो अगर कुछ नई पॉलिसी बनाई गई और चीज़ों का ध्यान रखा गया तो यहाँ पे कोशिश ये की जाएगी कि लिमिट की जा सके एनर्जी की रिक्वायरमेंट 1% तक पर ईयर बेसिस पे। और अगर आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट सिनेरियो से चलेंगे तो इसमें तो वही है, हमको डेढ़ डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर कम रखने की कोशिश करनी है, लेकिन अगर आप नहीं रख पाए तो दो डिग्री सेल्सियस से तो किसी हालत में बढ़ने नहीं देना। तो आपको ऐसी पॉलिसीज फ्रेम करनी पड़ेंगी जो इन चीज़ों को टारगेट करके ही आगे बढ़े। अब एक बार हम लोग इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में देख लेते हैं। तो इसका हेडक्वार्टर्स है पेरिस, फ्रांस में। ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है और भारत इसका एसोसिएट मेंबर बन गया था वर्ष 2017 में, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे। इसमें हम लोग एक प्रकार के कछुओं के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है Olive ridley टर्टल। हुआ यह है कि उड़ीसा ने अभी फिशिंग को बिल्कुल बैन कर दिया, यानी मछली पकड़ना बैन कर दिया है 2019 नवंबर से मई 2020 तक। कहाँ पे? गाहिरमाथा मरीन सेंचुरी में, जिससे कि Olive ridley Turtles को प्रोटेक्ट किया जा सके। जो गाहिरमाथा है जो कि उड़ीसा पे लोकेटेड है, वो विश्व का सबसे बड़ा Olive रिडली का नेस्टिंग जोन है, वहाँ पे आके Olive रिडली अंडे देते हैं। ये बेसिकली लाखों की संख्या में आते हैं और ये नवंबर में अप्रॉक्सीमेटली इस जगह पे आके अंडे देते हैं। बेसिकली दोस्तों ये है कि ये मेटिंग करते हैं इस समय और अंडे देते हैं ये आके मार्च के आसपास। यानी आप देखिए नवंबर से मार्च तक का जो समय है Olive रिडली Turtles के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आके नवंबर के आसपास मेटिंग होती है, मार्च के आसपास अंडे देते हैं। कहाँ पे? गाहिरमाथा मरीन सेंचुरी में, जो कि उड़ीसा में स्थित है। और याद रखिएगा विश्व का सबसे largest olive ridley nesting site है ये। अगर हम इनके बारे में देखें तो Olive रिडली जो होते हैं ये सबसे छोटे टर्टल्स होते हैं और सबसे ज़्यादा अबंडेंट है, यानी सबसे ज़्यादा सी टर्टल के तौर पे यही वाली प्रजाति देखी जाती है। ये जनरली गर्म पानी के आसपास एरियाज को प्रेफर करते हैं, जैसे कि पैसिफिक, अटलांटिक, इंडियन ओशंस के गर्म वाटर्स जो उनके लिए सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल होते हैं। उसके अलावा सरकार इन टर्टल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए लगातार इनिशिएटिव ले रही है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे ऑपरेशन एलिविया, ओलिविया, जो कि कोस्ट गार्ड द्वारा शुरू किया गया एक ऑपरेशन है। इसके तहत कोशिश ये की जाती है कि Olive रिडली Turtles का जो ब्रीडिंग सीजन है उसको उस पर्टिकुलर सीजन में प्रोटेक्ट किया जा सके। फिर ऑपरेशन सेव कुर्मा, ये wild life crime control bureau द्वारा स्टार्ट किया गया एक ऑपरेशन है जो कि Olive रिडली Turtles को प्रोटेक्ट करने के लिए स्टार्ट किया गया था। फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 जो है उसमें लेटेस्ट अमेंडमेंट किए गए थे 2006 में, जिसके तहत सभी सी टर्टल्स जो कि ओडिशा की स्टेट में आते हैं उनको लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया था। अगर आपने उनकी हंटिंग की या फिर किसी तरीके से भी उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो आपके ऊपर क्रिमिनल एक्शंस लिए जा सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम लोग उड़ीसा की बात करते हैं तो दोस्तों जो मेजर रिवर्स हैं जिनके आसपास ऐसी सेंचुरीज पड़ती हैं वो पहले तो बैतरनी और ब्राह्मणी, और ये जो एरिया है इसी एरिया में पड़ता है गाहिर माथा। फिर उसके बाद जो महानदी का ये दूसरा छोर आ रहा है यहाँ पे पड़ता है एक दूसरा मास नेस्टिंग उड़ीसा का साइट जिसको देवी माउथ यहाँ पे कहा गया है। और जो ऋषिकुल्या रिवर आ रही है इसके माउथ पे पड़ता है ऋषिकुल्या मास नेस्टिंग साइट। तो जो मैंने यहाँ पे गोला गोला बनाया है ये क्या है, मास नेस्टिंग साइट है, यानी यहाँ पे भारी मात्रा में आते हैं कछुए और यहाँ पे आके अंडे देते हैं। और अगर आप भारत के नक्शे में देखेंगे तो आप पाएंगे इस यहाँ इस कहीं जगह पे ये पूरा उड़ीसा स्थित है जहाँ पे मैंने आपको ये बड़ा करके दिखाया है। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। यहाँ पे हम लोग ocean deoxygenation के बारे में पढ़ेंगे, यानी ओशन में किस तरीके से ऑक्सीजन का स्तर घटता जा रहा है। तो दोस्तों अभी फिलहाल एक रिपोर्ट यहाँ पे आई है जिसका नाम, जिसका टाइटल है oxygen ocean deoxygenation everyone's problem. Release किया गया है IUCN द्वारा, जो कि है international union for conservation of nature. Report COP 25 या फिर 25वें conference of party के सेशन में रखी गई थी, किसके? UNFCCC। हमने पहले भी पता, पढ़ा था जो Rio Summit है उसके तहत तीन कन्वेंशन आए थे, UNFCCC, UNCBD और UNCCD।
डेजर्टिफिकेशन से डील करता है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी से डील करता है और ये climate change से डील करता है। सबके अंदर अपनी खुद की सी होती हैं। सी यानी मीटिंग होती है जहाँ पे अलग अलग देश आते हैं जो भी इसके सदस्य हैं और वो अपना पक्ष यहाँ पे रखते हैं। फिर उसके बाद सब लोग कुछ ऐसा कॉमन फ्रेमवर्क तैयार करते हैं जिससे जो climate change है, जो भी समस्याएँ हो रही हैं उससे लड़ा जा सके। तो यही UNFCCC की सी ओ पी ट्वेंटी फाइव थी जहाँ पे IUCN ने ये पर्टिकुलर रिपोर्ट रखी है। ये रिपोर्ट बताती है कि जो ओशन है उसमें ऑक्सीजन की लेवल कम होती जा रही है, जिसकी वजह से पूरा मरीन इकोसिस्टम वल्नरेबल हो गया है। जो मछलियों की कई सारी प्रजातियाँ हैं ये ऑलरेडी इन ओशन वार्मिंग और एसिडिफिकेशन से पहले ही पीड़ित हैं और उसके बाद अब इसमें ऑक्सीजन की मात्रा में भी कमी आती जा रही है, जिसकी वजह से आने वाले समय में अगर ऐसा ही चलता रहा तो मरीन इकोसिस्टम पूरा तहस नहस हो जाएगा। ऐसा बताया जा रहा है कि मेजरली दो फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से ओशियन की ऑक्सीजन कम हो रही है। पहला है climate change. Climate change की वजह से सब जगह टेम्परेचर बढ़ रहा है। टेम्परेचर जो बढ़ रहा है यानी ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है उसके चलते समुद्र का भी टेम्परेचर बढ़ रहा है, समुद्र भी गर्म हो रहा है और इसी ओशियन वार्मिंग प्रोसेस के बढ़ने की वजह से ओशियन में जो ऑक्सीजन की मात्रा है वो कम हो रही है। उसके अलावा न्यूट्रिएंट पोल्यूशन, इसके तहत भी ऑक्सीजन की मात्रा कम होती है। एक बार हम लोग इस चीज़ को समझते हैं। इस प्रोसेस को कहा जाता है यूट्रोफिकेशन। होता क्या है, देखिए मैं आपको एक छोटे स्तर पर समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए ये कोई वाटर बॉडी है, ये वाटर बॉडी है और यहाँ जो है ये एग्रीकल्चरल फील्ड है। यहाँ पे हम लोग फर्टिलाइज़र डालते हैं। फर्टिलाइज़र में होता है एन, पी और के, आपको मालूम है। और साथ में फर्टिलाइज़र का मेन काम क्या होता है, पौधों की ग्रोथ को बढ़ाना, ये भी हमको मालूम है। तो जब मैं अपने खेत में फर्टिलाइज़र डालता हूँ तो पानी के साथ या किसी भी चीज़ के साथ वो बह के आ जाते हैं इस वाटर बॉडी में। अब देखिए वाटर बॉडी के अंदर का चित्रण मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा। ये मैंने कहा कि एन, पी और के यानी फर्टिलाइज़र में जो मौजूद थे एलिमेंट्स वो सब इसमें बह के आ गए। काम क्या है इसका कि पौधों की ग्रोथ को बढ़ाए। तो पानी में जब ये आ जाएंगे तो पानी में धीरे धीरे एल्गी जो है, जो कि एक पौधा है, उसकी ग्रोथ यहाँ बढ़ने लगेगी और इस तरीके से धीरे धीरे करके जो एल्गी है वो पूरे पानी के सतह को ढक लेगा। तो इस तरीके से ये पूरे पानी के ऊपर वाले सरफेस पे आ जाएगा। इस प्रोसेस को हम कहते हैं एल्गल ब्लूम। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। अब मैं एक आपको पहले सिचुएशन दिखाता हूँ जब नॉर्मल कंडीशन में कैसा हो रहा था। देखिए जो नीचे यहाँ पे पौधे होते हैं, ये मान लेते हैं एक पौधा है, वो क्या करते हैं, वो भी उसी तरीके से जैसे ऊपर के पौधे फोटोसिंथेसिस करते हैं वही पानी के नीचे के पौधे भी करते हैं। जब सनलाइट यहाँ पे आती है तो सनलाइट की प्रेजेंस में ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन तो बाहर छोड़ेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड खींचेंगे और उसके तहत अपना खाना बनाएंगे। इस प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। लेकिन अब यहाँ पे देखिए ये जो पौधा है अब ये फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा क्योंकि जो सनलाइट है वो अंदर जा ही नहीं पाएगी, जो ऊपर की पूरी सतह है वो ढक गई है एल्गी से। तो अगर ये सनलाइट अंदर नहीं जा पाएगी तो पौधे के सामने दो समस्याएं खड़ी हो जाएंगी। सबसे पहले तो ये फोटोसिंथेसिस कर नहीं पाएगा। फोटोसिंथेसिस होता क्या है, पौधा अपना खाना बनाता है, खाने के बिना ज़्यादा समय तक पौधा जीवित नहीं रह पाएगा और आने वाले समय में पौधे की मृत्यु हो जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे एक और चीज़ हमारे सामने आती है। देखिए, फोटोसिंथेसिस जब होता है तो पौधा क्या करता है, मैंने आपको बताया, कार्बन डाइऑक्साइड तो खींचता है अंदर और बाहर छोड़ता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन बाहर छोड़ेगा तो उससे क्या होगा, आसपास के क्षेत्र में ऑक्सीजन की मात्रा काफ़ी रहेगी और जो भी मछलियां हैं आसपास के क्षेत्र में उनको ऑक्सीजन की कभी कमी नहीं पड़ेगी। पर इस वजह से क्योंकि ये पूरा ऊपर एल्गल ब्लूम जम गया है, ये सनलाइट नीचे पहुंच ही नहीं पाएगी। सनलाइट नीचे नहीं पहुंच पा रही तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा। फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा, खाना नहीं बन रहा, खाना नहीं बन रहा तो पौधा जो है वो आगे जाके मर जाएगा। साथ साथ फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा तो ऑक्सीजन भी जनरेट नहीं हो रही। तो यहाँ पे देखिए क्या समस्या हो गई, ऑक्सीजन का कंजम्पशन तो वही है क्योंकि जो मछलियां हैं वो ऑक्सीजन तो ले ही रही हैं, सांस लेंगी तो ऑक्सीजन अंदर खींचेंगी, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेंगी। मछलियां जो भी जीव हैं वो सब ये कर रहे हैं, साथ साथ पौधा खुद भी रेस्पिरेशन कर रहा है, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले समझाया था। तो यानी पौधा भी इस समय क्या कर रहा है, ऑक्सीजन ले रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो ऑक्सीजन आपके लिए प्रोड्यूस कर रही हो। इससे होगा क्या, धीरे धीरे करके ऑक्सीजन की मात्रा कम होने लगेगी। तो हमने पहला पॉइंट यहाँ देख लिया, ये सारे लिंक से पता पड़ा ऑक्सीजन की मात्रा यहाँ कम हो रही है। अब क्या होगा, ये जो एल्गी है एक समय आने पे ये सड़ने लगेगी, ये सब मर जाएगी। तो अब बैक्टीरियाज आएंगे और इसको खाएंगे, इसको तोड़ेंगे, इसको डिग्रेड करेंगे, इसको डिकम्पोज करेंगे। तो आप ध्यान रखें, जब भी बैक्टीरिया किसी भी चीज़ को सड़ाता है या डिकम्पोज करता है तो वो ऑक्सीजन कंज्यूम करता है और वो भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। तो पहले ही इस एरिया में ऑक्सीजन की कमी है क्योंकि प्लांट ऑक्सीजन क्रिएट नहीं कर पा रहा। उसके ऊपर से ये नया मेहमान आया है जो एल्गी को तोड़ रहा है और ये भी ऑक्सीजन नीचे से ले रहा है। तो एक टाइम आएगा जब नीचे के एरिया में ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, उस वजह से जो मछलियां हैं वो मरना शुरू हो जाएंगी और ज़्यादातर जो पूरा नीचे का मरीन इकोसिस्टम है वो समाप्त होने लगेगा। और ये पूरा हुआ इसीलिए है क्योंकि ऑक्सीजन जो है उसकी कमी होती जा रही है। तो यही हमारा एक फैक्टर है यूट्रोफिकेशन या न्यूट्रिएंट का पॉल्यूशन। जो न्यूट्रिएंट है एनपीके, वो इस तरीके से वाटर बॉडी को पॉल्यूट करते हैं। फिर हम चलते हैं India state of forest report पे। ये 2019 की एक रिपोर्ट है। कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है। ये जो रिपोर्ट है ये बाइनियल पब्लिकेशन है, यानी कि दो साल में एक बार आता है। कौन छापता है? फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया छापता है। ये MOEFCC यानी ministry of environment forest and climate change के अंदर एक संस्था है। रिपोर्ट बताता ही है कि हमारे देश में कितना फॉरेस्ट है, कितना ट्री कवर है, कितनी बैम्बू के रिसोर्सेज हैं, कार्बन स्टॉक कितना है, फॉरेस्ट फायर्स किस हिसाब से हो रही हैं। तो जो नई रिपोर्ट आई है उसके आधार पे ये बताया जा रहा है कि जो फॉरेस्ट का कवर है 21.67% है नेशन के ज्योग्राफिकल एरिया से अगर आप कंपेयर करें।
और 0.12 परसेंट ज़्यादा है पिछले साल के कंपैरिजन में। भारत में फॉरेस्ट कवर बड़ा है और कितना बड़ा है तो वो बड़ा है बाय 3976 स्क्वायर किलोमीटर्स। लेकिन कई जगह डिक्लाइन भी देखा गया है। कहाँ कहाँ? नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में देखा है, जैसे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम। हालाँकि फिर भी इन स्टेट्स में, इन राज्यों में बाकी राज्यों के कंपैरिजन में ज़्यादा फॉरेस्ट है, जैसे मिजोरम में 85.4 परसेंट है, अरुणाचल प्रदेश में 79.63 परसेंट है, नागालैंड में 75 परसेंट है। जो टॉप थ्री स्टेट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर बढ़ा है वो है कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और केरला। यानी तीनों ही जो स्टेट हैं ये साउथ की है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरला। ट्री कवर हम कैसे डिफाइन करते हैं? ट्री कवर डिफाइन किया जा किया जाता है पैचेस ऑफ ट्रीज अगर कहीं पे हो एक हेक्टेयर से कम की ज़मीन पे और वो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट के बाहर उग रहा हो तो उसको आप ट्री कवर कहते हैं। ट्री कवर जो है वो बड़ा है 1212 स्क्वायर किलोमीटर से। साथ मिलके ट्री और फॉरेस्ट कवर करीब 25.56 प्रतिशत इंडिया का एरिया कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। आखिरी असेसमेंट जब हुआ था इसमें ये 24.39 परसेंट था। तो ये पूरी जो रिपोर्ट है इसमें आपको फैक्ट्स और फिगर्स याद करने हैं, प्री में आने की बहुत संभावना है, तो इसी वजह से ये रिपोर्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब हम चलते हैं दोस्तों अपने अगले टॉपिक पे। ये है climate change performance index 2020। छापा किसने है? तो इसको पब्लिश किया जाता है जर्मन वॉच द्वारा, क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट द्वारा, और ये एनुअली छापा जाता है, यानी वार्षिक तौर पे छापा जाता है। ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है, एक तो एनुअली छपता है, दूसरी बात यहाँ पे तीन संस्था हैं जो छापते हैं, German Watch, climate action network international और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट। इसमें 57 कंट्रीज कवर की जाती हैं और उनके अलावा यूरोपियन यूनियन भी कवर किया जाता है जिसमें 28 कंट्रीज हैं। फिर उसके अलावा जो रैंकिंग आती हैं ये कंट्री को किसी भी पायदान पे रखती है 14 इंडिकेटर्स के बेसिस पे, जिसमें चार कैटेगरी मोटी मोटी डिवाइड की गई है, जैसे ग्रीन हाउस गैस एमिशन जो 40 परसेंट स्कोर कॉन्स्टिट्यूट करता है, रिन्यूएबल एनर्जी 20 परसेंट स्कोर कॉन्स्टिट्यूट करता है, एनर्जी यूज का 20 परसेंट स्कोर रहता है और क्लाइमेट पॉलिसी का लास्ट में 20 परसेंट स्कोर रहता है। यह है क्या? ये एक मॉनिटरिंग टूल है जो ये दिखाता है कि climate change को रोकने के लिए कंट्रीज का परफॉर्मेंस कैसा रहा है। 2005 में इस पर्टिकुलर इंडेक्स को शुरू किया गया था और बेसिकली इसका फोकस रहता है कि इंटरनेशनल क्लाइमेट के ऊपर जो राजनीति हो रही है, जो पॉलिटिक्स हो रही है, उसमें पारदर्शिता को बढ़ाया जाए और जो इंडिविजुअल कंट्रीज एफर्ट्स यहाँ पे लेती हैं उनको सबको देखा जाता है, कंसिडर किया जाता है और उनके बिना पे कंट्रीज को रैंक किया जाता है। तो रिपोर्ट की क्या क्या फाइंडिंग्स है? सबसे पहले तो रिपोर्ट ने ये देखा है कि जो एमिशंस हैं उनमें कमी आई है।
57 हाई एमिटिंग कंट्रीज थी, उनमें से 31 देश ऐसे हैं जिन्होंने एमिशंस कम करे हैं। और इसका मेजर रीजन ये है कि कोयले की खपत विश्व भर में कम हुई है। टॉप थ्री परफॉर्मेंस जो रही है, जो रहनी चाहिए, वो तीनों खाली रही हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए कि फ़र्स्ट थ्री प्लेसेस जो हैं, वहाँ पे कोई भी कंट्री को रैंक नहीं किया गया कि क्योंकि किसी ने भी अभी तक इस लेवल का परफॉर्मेंस दिखाया ही नहीं है, जो पेरिस क्लाइमेट टारगेट से कहीं ना कहीं मीट करता हो। फोर्थ पे सबसे पहले स्वीडन रहा है, यानी यहाँ पे बताऊँ मैं फ़र्स्ट रैंक, सेकंड रैंक और तीन रैंक ये सब खाली रहा है, और चौथी रैंक यहाँ पे फ़र्स्ट रैंक के बराबर मानी गई है जो है स्वीडन की, क्योंकि पहले तीन पोजीशन पे आने लायक किसी भी कंट्री ने परफॉर्म किया ही नहीं है। पांचवी रैंक है डेनमार्क की। स्वीडन को फ्रंट रनर कहा गया है, डेनमार्क को बेस्ट क्लाइंबर कहा गया है। सिर्फ़ जी ट्वेंटी में से दो कंट्रीज़ ऐसी हैं जो कि टॉप टेन में है, जो कि कौन कौन सी, एक तो यूनाइटेड किंगडम सातवीं रैंक पे और भारत नवीं रैंक पे। बहुत अच्छी बात है, ये भारत नवीं रैंक पे है। उसके अलावा आठ कंट्री ऐसी हैं जी ट्वेंटी में जो वर्स्ट कैटेगरी में है और उनको वेरी लो रैंकिंग मिली है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका ने पहली बार सऊदी अरेबिया को रिप्लेस करके वर्स्ट परफॉर्मिंग कंट्री का खिताब यहाँ पे हासिल किया है। यानी आप ध्यान रखें, यहाँ पे बिल्कुल उल्टा है, यूनाइटेड स्टेट्स काफ़ी जगह पे अच्छी रहती है, लेकिन यहाँ पे सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला देश अब यूनाइटेड स्टेट्स बन गया है। पहले सऊदी अरब हुआ करता था, लेकिन यूएस ने उसको रिप्लेस कर लिया है। अगर भारत की रैंकिंग की बात करें तो भारत की रैंकिंग पिछली बार से दो रैंक अच्छी हुई है। जो 2019 का इंडेक्स था उसमें भारत की रैंक थी इलेवेंथ, अभी जो 2020 का इंडेक्स आया उसमें भारत की रैंक हो गए नाइन्थ। तो पहली बार भारत टॉप टेन की रैंक में एंटर कर लिया है, जो आपके लिए बहुत अच्छा पॉइंट है। इसको आप एग्जाम में ज़रूर इस्तेमाल करें, तो उससे आप भारत के अचीवमेंट्स पे एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर हम बात करते हैं Coral restoration की। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो एक संस्थान है, वो गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की मदद से पहली बार ये प्रयास में लगा हुआ है कि कैसे कोरल रीफ को रिस्टोर किया जा सके बायो रॉक टेक्नोलॉजी की मदद से, और इसी के तहत एक बायो रॉक स्ट्रक्चर इंस्टॉल भी कर दिया गया है करीब एक नॉटिकल माइल दूर मीठापुर कोस्ट से गल्फ ऑफ कच्छ में। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे कई सारे फैक्ट्स आपको ध्यान रखने होंगे। किस किस ने किया? Zoological survey of India plus Gujarat के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने किया है। कोरल को रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है, कैसे? यहाँ पे एक बायो रॉक टेक्नोलॉजी की मदद ली जा रही है और इसी के तहत एक ऐसा स्ट्रक्चर ऑलरेडी हमने स्थापित कर दिया है करीब एक नॉटिकल माइल दूर मीठापुर के कोस्ट से गल्फ ऑफ कच्छ में। कुछ ऐसी मिनरल एक्रीशन टेक्नोलॉजी होती है जिसको यहाँ पे हम लोग बायो रॉक टेक्नोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। इसमें हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग हल्का करंट पास करते हैं जो कि निश्चित तौर पे लो वोल्टेज रहता है, जिससे किसी को भी ज़रा भी नुकसान ना पहुँचे इस करंट से। और एक बार ये समुद्र में पास किया जाता है तो जो बेसिक पर्पज होता है वो होता है जो भी डिजॉल्व मिनरल है उनको क्रिस्टलाइज किया जा सके। और ये क्रिस्टलाइज करे जाते हैं कुछ स्ट्रक्चर्स के ऊपर जो कि कैल्शियम कार्बोनेट से बनते हैं, और यही कैल्शियम कार्बोनेट रिस्पॉन्सिबल है कोरल रीफ के फॉर्मेशन में।
तो ये प्रोसेस हम लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे, जिससे हम लोग कोशिश कर रहे हैं कोरल रीफ्स को रिस्टोर किया जा सके। अब जो ये बायोरॉक है, ये बेसिकली एक सब्सटेंस है जो कि मिनरल के इलेक्ट्रो एक्यूमुलेशन की वजह से फॉर्म होते हैं। तो इसकी मदद से क्या हो सकता है, हम लोग आर्टिफिशियल कोरल रीफ्स यहाँ पे प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये टेक्नोलॉजी की मदद से हम लोग आर्टिफिशियल कोरल रीफ प्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे। जो कोरल रीफ है, ये पूरे विश्व का one of the most biological diverse marine ecosystem है। इनको tropical rain forest of the ocean भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी बायोलॉजिकल प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्पीशी की डाइवर्सिटी होती है और बहुत सारी स्पीशीज़ को ये अट्रैक्ट करता है। हालाँकि जो कोरल्स होते हैं वो बहुत सेंसिटिव स्पीशी होते हैं, उनको एक लिमिटेड कंडीशन चाहिए, जैसे कि जो टेम्परेचर है समुद्र का उसको 24 डिग्री सेल्सियस से कम होना चाहिए, उसके अलावा क्लीन वाटर होना चाहिए। तो इस तरीके से इनकी काफ़ी सारी कंडीशंस होती हैं। अगर ये कंडीशन मीट नहीं होती है तो उसमें क्या होता है, कोरल की पॉपुलेशन डिक्लाइन होने लगती है, धीरे धीरे कोरल की कॉलोनी समाप्त होने लगती है। और अभी ग्लोबल वार्मिंग के चलते जो सी सरफेस टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है। आपको मालूम है ओशियन भी गर्म हो रहे हैं, तो ये जब एक बार इस टेम्परेचर से ज़्यादा निकल जाएगा जो कोरल्स टॉलरेट कर सकते हैं, तो कोरल्स की कॉलोनी जो है वो डिक्लाइन करने लग जाएगी। इसी के तहत हम लोगों ने कोरल के कंजर्वेशन, उसके रिस्टोरेशन के लिए बहुत सारे ग्लोबल मेजर्स लिए हैं, जैसे एजेंडा 21 जो कि Rio Earth summit के दौरान आया हुआ एक डॉक्यूमेंट है, उसका चैप्टर 17 बताता है किस तरीके से मरीन और कोस्टल एनवायरनमेंट का हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है और संरक्षण करना है। उसके अलावा इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव भी चलाए जा रहे हैं, जो एक इनफॉर्मल पार्टनरशिप है अलग-अलग देशों के बीच में और ऑर्गेनाइजेशन के बीच में, जो कोरल को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि लगातार कोरल की कॉलोनी जो है वो डिक्लाइन होती जा रही है। फिर United Nation Environment World Conservation Monitoring Centre यहाँ पे स्थापित किया गया है, जहाँ पे जो माफ़ कीजिएगा, जहाँ पे जो साइंटिस्ट हैं और जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनका सबसे ज़्यादा जो अट्रैक्शन रहता है, जो केंद्र रहता है आकर्षण का, वो रहता है कैसे बायोडाइवर्सिटी को बचाया जा सके, और उसी के तहत आती हैं कोरल रीफ्स। और यहाँ पे भारत द्वारा भी कई सारे मेजर्स लिए गए हैं, जैसे कि coastal ocean monitoring and prediction system COMAPS लगाया गया है, land ocean interaction in coastal zones L O I C Z लगाया गया है। उसके अलावा integrated coastal marine area management जैसे बहुत सारे हम लोग मेजर्स ले रहे हैं भारत में, जिसके तहत हम लोग कोरल रीफ्स को प्रोटेक्ट कर पाए, उनका संरक्षण कर पाए। सरकार ने नए कोस्टल रेगुलेशन जोन्स के लिए नए रूल्स बनाए हैं, नई मैनेजमेंट अथॉरिटी यहाँ पे स्थापित की है स्टेट लेवल पे और सेंटर लेवल पे, जिससे कि कोरल रीफ्स को प्रोटेक्ट किया जा सके। कोरल ब्लीचिंग अलर्ट सिस्टम एक सर्विस है जो कि शुरू की है इनकॉइस ने, जो सैटेलाइट से डेटा निकालता है सी सरफेस टेम्परेचर के बारे में, जिससे हमको समझ में आ सके कि अभी समुद्र का तापमान कितना है। अगर वो एकदम से बढ़ रहा हो और वो इतना आगे निकल रहा निकल जाने की उम्मीद में हो कि वो कोरल की प्रजाति को नष्ट कर रहा हो तो हम यहाँ पे कुछ ऐसे मेजर्स लेंगे जिससे सी सरफेस टेम्परेचर को कम किया जा सके या फिर कोरल्स को बचाया जा सके। उसके अलावा कोरल रीफ के रिकवरी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जो कि एक जॉइंट वेंचर है wild life trust of India और गुजरात के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के बीच में। इसको सपोर्ट किया जा रहा है टाटा केमिकल्स द्वारा। फिर उसके अलावा रीफ वॉच इंडिया नामक एक एनजीओ है, जिसने दो अलग अलग प्रोजेक्ट्स यहाँ पे चला रखे हैं, रीफ बिल्ड और रीफ ग्रो। दोनों में ही फोकस किया जा रहा है कि कोरल रीफ को कैसे कंजर्व किया जाए और उसके बाद कैसे उनके रिहेबिलिटेशन पे फोकस किया जाए। अंडमान में यहाँ पे बेसिक फोकस है पूरा। तो इस तरीके से ये कुछ मेजर्स हम लोग लगातार ले रहे हैं कि कोरल रीफ्स को बचाया जा सके। अब जो अगला टॉपिक है उसमें हम लोग रामसर साइट्स के बारे में पढ़ेंगे। भारत ने अभी 10 नए वेटलैंड्स ऐड किए हैं प्रोटेक्टेड साइट्स के तौर पे रामसर कन्वेंशन में। तो ये याद रखना है आपको, 10 न्यू वेटलैंड ऐड किए गए हैं, यानी 10 न्यू रामसर साइट्स ऐड की गई हैं भारत द्वारा, जिसकी वजह से अब टोटल जो नंबर ऑफ रामसर साइट्स हैं वो 37 पहुंच गई हैं 27 के बजाय। कौन कौन से इंक्लूडेड है? सबसे पहले नंदूर महाधामेश्वर, ये पहली साइट है महाराष्ट्र की, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पे मार्शेज है, राइपेरियन फॉरेस्ट है, मोजाइक है लेक्स के, यानी वेटलैंड यहाँ पे अच्छे से सपोर्ट करता है सभी सर्विसेज को। यहाँ पे क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशी भी मिलती है जिसको हम लोग दियोलाली मिन्नो कहते हैं, ये एक मछली है। उसके अलावा इंडियन वल्चर मिलता है और वाइट रम्ड वल्चर भी मिलता है। तो इसीलिए ये जो साइट है बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से 110% एक क्वेश्चन आना ही है, तो इसको आप थोड़ा अच्छे से पढ़ें। उसके अलावा दूसरी साइट जो इंक्लूड की गई है वो है सामान बर्ड सेंचुरी, जो कि मणिपुर में है, माफ़ कीजिएगा मैनपुरी में है, उत्तर प्रदेश के, माफ़ कीजिएगा। ये एक ऑक्सबो लेक है। मैंने आपको ऑक्सबो लेक का कॉन्सेप्ट बताया था, जब रिवर इस तरीके से मियांडर करती है तो आ, कुछ समय बाद वो अपने सेडिमेंट्स ऐसे डिपॉजिट करती है कि एक हिस्सा कट के अलग से यहाँ हो जाता है। जो ये हिस्सा कट के अलग हुआ उसको आप कहते हैं ऑक्सबो लेक, और जो नदी है वो इस तरीके से सीधी निकल जाएगी। तो मैनपुरी में समान बर्ड सेंचुरी जो है इसको भी रामसर साइट का दर्जा दिया गया है। गंगा के फ्लड प्लेन्स पे है ये, और सर्दियों में यहाँ पे बहुत सारी माइग्रेंट्स बर्ड आती हैं, जैसे कि ग्रे लैग गूज। फिर नवाबगंज बर्ड सेंचुरी जो फिर से उत्तर प्रदेश में है, उन्नाव में स्थित है ये। यहाँ पे साइबेरियन क्रेन्स आते हैं जो कि एक माइग्रेटरी स्पीशी है और ये विंटर के महीने में यानी सर्दियों में यहीं पे रहते हैं। फिर है समासपुर बर्ड सेंचुरी जो रायबरेली में है, ये भी मार्शी एरिया है, ऑब्वियसली वेटलैंड की बात हो रही है तो मार्शी एरिया तो हो गई। लोलैंड है, पेरिनियल है, यानी हर समय ये इसी तरीके की स्थिति में बना रहता है। इंडो गैंगेटिक प्लेन्स पे है ये उत्तर प्रदेश के। इसमें छह छोटी छोटी झीलें हैं जो कि इससे कनेक्टेड है और ये पूरी तरीके से बारिश पे डिपेंडेंट रहते हैं। यहाँ पे कुछ थ्रेटेंड स्पीशीज भी मौजूद हैं, जैसे कि इजिप्शियन वल्चर, पलास फिश, और यहाँ पे लंबी लंबी एक घास उगती है जिसको सरपट भी कहा जाता है।
फिर चलते हैं हम अगले पे। यहाँ पे सैंडी बर्ड सेंचुरी है जो कि हरदोई में है उत्तर प्रदेश के। ये एक फ्रेश वाटर मार्श है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। साथ साथ ये इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया के तौर पे भी रिकॉग्नाइज्ड है बर्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा। इसको इसके एक एंशिएंट नेम से भी आ, बुलाया जाता है जो कि है दहार झील। फिर पार्वती अर्घ बर्ड सेंचुरी है, ये भी उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। ये परमानेंट फ्रेश वाटर environment के तौर पे हम कंसिडर करते हैं। और यहाँ पे दो अलग-अलग ऑक्सबो लेक्स हैं, जो मैंने आपको बताया था वो ऑक्सबो लेक यहाँ पे दो मौजूद हैं। ये बेसिकली रेन पे डिपेंडेंट रहती हैं और गंगा के तराई रीजन में ये स्थित हैं। यहाँ पे वाइट रम्ड वल्चर और इंडियन वल्चर और साथ साथ इजिप्शियन वल्चर हमको देखने को मिलता है। फिर हम चलते हैं अगले पे। यहाँ पे सरसई नवर झील है जो कि उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में है। यहाँ पे आपको वल्नरेबल सारस क्रेन देखने को मिलते हैं। करीब 400 उनके इंडिविजुअल इस क्षेत्र में आते हैं, जिसकी वजह से ये क्षेत्र काफ़ी फेमस है। उसके अलावा ब्यास संरक्षण रिजर्व या ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व जो पंजाब में है, एक सौ पिचासी किलोमीटर के एरिया में फैली हुई है। ब्यास रिवर के इन्फ्लुएंस एरिया में ये स्थित है और भारत में पाई जाने वाली इंडस रिवर डॉल्फिन की एकमात्र पॉपुलेशन यहीं पे हमको देखने को मिलती है। यहीं पे एक प्रोग्राम शुरू किया गया था जिसके तहत रीइंट्रोड्यूस किया जा सके घड़ियाल को, जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड प्रजाति थी यहाँ पे। फिर नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि फिर से पंजाब में है, ये शिवालिक के फुटहिल्स पे लोकेटेड है, बहुत ज़्यादा इको सेंसिटिव जोन है। यहाँ पे एक ह्यूमन मेड रिजर्वायर भी है जिसको भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट के तौर आ, के पार्ट के तौर पे कंस्ट्रक्ट किया गया है। और कौन सी रिवर पे है तो सतलज रिवर पे है, आ, रिवर पे है। 1961 में ये कंस्ट्रक्ट किया गया था। उसके अलावा केशोपुर मियाँ कम्युनिटी रिजर्व जो कि फिर से पंजाब में है, ये नेचुरल मार्शेज है। एक्वाकल्चर यहाँ पे प्रमोट किया जाता है, उसके पॉन्ड्स हैं। एग्रीकल्चर भी यहाँ प्रमोट किया जाता है। यहाँ पे बड़े ही शानदार तरीके से कम्युनिटी पूरे वेटलैंड को मैनेज करती है, जिसके तहत सभी लोगों को खाना मिलता है और लोकल बायोडाइवर्सिटी को भी सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे एक स्पॉटेड पॉन्ड टर्टल हमको देखने को मिलता है जो एंडेंजर्ड है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं जो अभी डिक्लेयर की गई हैं, आपको ध्यान रखनी है। अब मैं आपको एक बार रामसर के बारे में और बता देता हूँ ब्रीफ में। 2 फरवरी 1971 को साइन की गई ये ट्रीटी रामसर ईरान में साइन की गई थी। ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जिसके तहत हम लोग वेटलैंड्स के वाइज यूज़ को प्रमोट करते हैं, यानी आपको अच्छी तरीके से वेटलैंड का इस्तेमाल करना है, ऐसे इस्तेमाल ना करें कि उसको प्रदूषित कर रहे हैं, उसको ख़राब कर रहे हैं और उसके एक्सटिंक्शन की तरफ उसको ले जा रहे हैं। क्योंकि ये 2 फरवरी 1971 को साइन की गई थी, इसी वजह से 2 फरवरी को हम लोग वर्ल्ड में वेटलैंड डे मनाते हैं। 1975 से ये लागू किया गया था। और अगर मैं इसके ऑफिशियल नेम बताऊं तो था convention on wetland of international importance या फिर वाटर फाउल हैबिटेट। इसी कन्वेंशन के तहत हम लोग एक रजिस्टर मेंटेन करते हैं जिसको बोला जाता है मॉन्ट्रियक्स रिकॉर्ड।
इस रजिस्टर में वेटलैंड साइट को लिखा जाता है, मेंशन किया जाता है, जहाँ पे या तो कोई ऐसे चेंजेस अकर हुए हों जो उसकी एग्जिस्टेंस को नुकसान पहुँचा सके, या फिर ऐसी संभावना हो कि आने वाले समय में यहाँ पे इस तरीके के चेंजेस हो सकते हैं। किस वजह से? किसी भी ह्यूमन वजह से हो सकते हैं, शायद टेक्नोलॉजी के इंट्रोडक्शन से हो सकते हैं, या पोल्यूशन से हो सकते हैं, या फिर ह्यूमन इंटरफेरेंस से हो सकते हैं। इसमें अभी भारत की दो साइट्स इंक्लूडेड हैं। एक तो है क्योलादेव नेशनल पार्क जो राजस्थान में है, उसके अलावा यहाँ पे लोकटक लेक जो कि मणिपुर में है, तो ये दोनों ही इसके अंदर इंक्लूडेड हैं। पहले इसमें चिल्का लेक भी इंक्लूडेड था, लेकिन फिर बाद में इसको रिमूव कर दिया गया था। अब हम चलते हैं अगले टॉपिक पे। यहाँ पे अफ्रीकन चीता के बारे में पढ़ेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दिया है कि नामीबिया से अफ्रीकन चीता को लाया जाए और उनका जो भी सूटेबल हैबिटेट हो वहाँ पे उसको इंट्रोड्यूस कर दिया जाए। इस प्लान को 2009 में बनाया गया था क्योंकि इंडिया में जो चीता है, इंडियन चीते की पॉपुलेशन है वो ऑलमोस्ट खत्म हो गई थी। 2010 में केंद्र सरकार ने एक एक्सपर्ट पैनल का गठन किया और उसको बोला गया कि भाई तुम बताओ, तुम गाइडलाइंस दो कि कैसे चीता को रीइंट्रोड्यूस किया जा सकता है। पैनल ने यहाँ पे कुछ एक जगह रिकमेंड की चीते को रीइंट्रोड्यूस करने के लिए, जैसे कूनो पालपुर एमपी में है जो, वेदावलार माफ़ कीजिएगा, वेलावदार नेशनल पार्क जो गुजरात में है, तल छापर सेंचुरी जो राजस्थान में है। तो ये तीन साइट रिकमेंड की गई, बोला इन तीनों साइट में आप चीते को वापस रीइंट्रोड्यूस कर सकते हो। हालाँकि फिर ये प्लान ठप पड़ गया, लेकिन बाद में इसको वापस रिवाइव किया वर्ष 2017 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने। अब कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं जो इसके री इंट्रोडक्शन के अगेंस्ट हैं। सबसे पहले बोला गया है कि आप चीते को यहाँ पे लाओगे तो वहाँ पे जो एंडेंजर्ड स्पीशी है उनका क्या होगा। भाई ये जो साइट्स रिकमेंड की गई है यहाँ पे, उनमें से एक साइट ऐसी है जहाँ पे Great Indian Bustard का हैबिटेट है। Great Indian Bustard अभी सिर्फ भारत में 130 ही बचे हैं, तो यानी उनकी पॉपुलेशन भयंकर तरीके से डिक्लाइन पे है। अगर आप उसी वाले में चीता को भी ले आएँगे तो ये कुछ एक जो बचे हैं वो भी पूरी तरह समाप्त हो जाएँगे, क्योंकि ये चीता के प्रे के तौर पे या चीता के शिकार के तौर पे एक पोटेंशियल प्रजाति होती है। उसके अलावा चीता इंट्रोड्यूस करेंगे तो कई जो वहाँ पे कीस्टोन स्पीशी हैं, जैसे कि वुल्फ्स यानी भेड़िए, जो कि नौरादेही एमपी में कीस्टोन स्पीशी है, वहाँ पे चीता उनसे कम्पीट करेंगे और कीस्टोन स्पीशी जब कम्पीट करती हैं तो संभावना होती है कि कोई एक स्पीशी बिल्कुल विलुप्त की होने की तरफ आगे निकल जाए। और जो इस ग्रुप ने हैबिटेट सजेस्ट किए हैं लोगों के अनुसार वो अनसूटेबल रहेंगे चीता के लिए, क्योंकि इनमें से किसी भी एरिया में 1000 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा ज़मीन नहीं है, एरिया नहीं है। और अफ्रीका में बहुत बड़े-बड़े एरियाज है जहाँ पे चीता के प्रे आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ पे ऐसी समस्या आएगी क्योंकि जो एरिया है वो कम है भारत में। फिर हम चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। यहाँ पे हम लोग एक इंडेक्स के बारे में पढ़ेंगे, state energy efficiency preparedness index 2019 का। कौन छापता है? ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी इसको रिलीज करा है इसने। ये 36 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज की प्रोग्रेस देखते हैं एनर्जी एफिशिएंसी के फील्ड में, और यहाँ पे 97 इंडिकेटर्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर हम लोग एनर्जी एफिशिएंसी की तरफ बढ़ेंगे तो ये सबसे तेज, सबसे साफ और सबसे सस्ता तरीका है इंडिया अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यानी सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त कर सके। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी द्वारा इसको डेवलप किया गया है। साथ में उसने अपने एसोसिएशन बनाई है alliance for energy efficient economy के साथ, यानी ये दो संस्था मिलकर इसको डेवलप करती हैं। अभी रिलीज किया है बीईई ने। इंडेक्स हेल्प करेगा अलग-अलग राज्यों को कि वो नेशनल गोल्स की तरफ कंट्रीब्यूट कर पाएँ, एनर्जी सिक्योरिटी को बढ़ा पाएँ और क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है उसको रोक पाएँ। इस इंडेक्स के अनुसार जो टॉप परफॉर्मिंग स्टेट्स नहीं है वो रही हैं हरियाणा, केरला और कर्नाटक। अब अगर हम लोग यहाँ पे ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी की बात करें तो आपको याद रखना है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर आती है। फिर हम चलते हैं अपने आज के आखिरी टॉपिक की तरफ। यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन H C F C one forty one B के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक इसीलिए है क्योंकि भारत ने कंप्लीटली इस पर्टिकुलर चीज़ को फेज आउट कर दिया, यानी ख़त्म कर दिया, और ये one of the most potent ozone depleting substance है। और साथ में M O E F C C यानी कि जो हमारी मिनिस्ट्री है environment forest and climate change की, उसने एक नोटिफिकेशन के तहत ये बात क्लियर करी है कि अब इसके इंपोर्ट का भी हमने लाइसेंस बैन कर दिया है 1 जनवरी 2020 से, यानी हमने अपने कंट्री में फेज आउट कर दिया और आप इंपोर्ट भी नहीं कर सकते। अब ये ये इशू किया है ozone depleting substance regulation and control amendment rules 2019 के तहत, जो कि एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत बनाए गए हैं। ये जो कंप्लीट फेज आउट हुआ है H C F C one forty one B का, ये अमंग द फर्स्ट है आर्टिकल फाइव या फिर अनुच्छेद 5 के तहत, जो कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में बताया गया था। अगर हम इसके बारे में पढ़ें तो दोस्तों क्लोरोफ्लोरोकार्बन के बाद जो सबसे ज़्यादा कोई, अ, ऐसा एलिमेंट था या एजेंट था जो Ozone को तोड़ता है या Ozone लेयर को डिप्लीट करता है, तो वो है एच सी एफ सी। उसके साथ जुड़े हुए साइड इफेक्ट्स मैंने आपको बता दिया, यूवी रेज जो हैं वो नीचे आ जाएंगी, स्किन में बीमारियां, आँख की बीमारियां, पेड़ पौधों में बीमारियां, ये सब कॉज होने लगेंगी। ये जो है ये मेनली ब्लोइंग एजेंट के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है फोम मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ये जो एच सी एफ सी है ये हमारे डोमेस्टिक मार्केट में प्रोड्यूस नहीं किया जाता, इसमें हम लोग टोटली 100% इंपोर्ट पे ही डिपेंड करते हैं। लेकिन अब जो हमने ये स्टेप लिया है जिसमें इंपोर्ट को बैन कर दिया है, तो अब ऐसी उम्मीद है कि ये देश में नहीं आ पाएगा और जो ऑलरेडी देश में मौजूद था उसको हमने यहाँ पे ख़त्म कर दिया है। इंडिया कुछ एक कंट्रीज में से वो कंट्री है जिसने Ozone डिप्लीटिंग सब्सटेंस को ख़त्म करने का पूरा प्रयास किया है और इंडिया का लो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है। अब अगर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में बात करें, इसको 1987 में फाइनलाइज किया गया था। स्ट्रेटोस्फेरिक Ozone जो लेयर है उसमें छेद हो रहा था, जो मैंने आपको बताया था क्लोरीन के रिएक्शन की वजह से, तो इसमें हमने ये तय किया था कि जो भी Ozone को डिप्लीट करने वाले सब्सटेंस है उनके उत्पादन पे भी रोक लगानी है और उनके कंजम्पशन पे भी रोक लगानी है। अब ये जो H F, H C F C है, इसके दो बेनिफिट होंगे। सबसे पहले तो Ozone layer अब नहीं टूटेगी तो उसके टूटने से हमने उसको बचा लिया है और अब यूवी की जो किरणें हैं वो नीचे नहीं आएँगी और अल्टीमेटली ये रिपेयर होगी। Ozone लेयर के पास क्षमता है कि वो अपने आप रिपेयर हो जाए। अगर आप उसको वापस बार बार उसको तोड़ने वाले एजेंट से इंटरेक्ट ना करवाएँ तो वो अपने आप रिपेयर हो सकती है, तो वो यहाँ पे होगी। साथ साथ इन ये जो एच सी एफ सी है इसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल भी था, यानी एक ग्रीन हाउस गैस के तौर पे ये इमर्ज हो रहा था। अब अगर इसको कंप्लीटली फ़ेज़ आउट कर दिया तो हम ग्लोबल वार्मिंग को भी कुछ हद तक कम कर पाएँगे। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस लेक्चर से फ़ायदा हुआ होगा और आपके कॉन्सेप्ट्स मजबूत हुए होंगे। आप पूरी लेक्चर सीरीज में मेरे साथ बने रहे, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ।